हेलो गाइस, और स्वागत है आप सबका Vinland saga के सीजन 2 के एपिसोड 18 में। दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने देखा था गार्डर की मौत हो जाती है और ऑनेट को रिटेनर्स पकड़ लेते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं बहुत सारे जंगी जहाज आ रहे होते हैं कैटल के फार्म की तरफ, यानी कि पहुंचे नहीं होते, पहुंचने में अभी भी काफ़ी वक्त होता है। और ये कैन्यूट की आर्मी होती है। वुल्फ बोलता है कि अगर हवा ऐसी ही चलती रही तो हम 2-3 दिन के अंदर कैटल के फार्म तक पहुंच जाएंगे। इसके बाद फ्लोकी बोलता है मुझे भरोसा ही नहीं होता कि किंग खुद आ रहे हैं, जॉम्स वाइकिंग ये खुद संभाल सकती है। और इसके बाद वुल्फ बोलता है कि मैजेस्टी ने सोच समझ के प्लान बनाया है फ्लोकी, एक अच्छे सेवक को कभी भी किंग के डिसीजन के ऊपर शक नहीं करना चाहिए। और इसके बाद फ्लोकी बोलता है कि हम साथी हैं, कोई सेवक नहीं, ये बात मत भूलो वुल्फ। इसके बाद कैन्यूट बोलता है तुम्हें क्या लगता है कैटल और उसकी फैमिली किंग के खिलाफ जाएंगे? और तब वुल्फ बोलता है मुझे नहीं पता, मैंने सुना है कि कैटल एक वॉरियर हुआ करता था, लोग उसको आयरन फिस्ट कैटल के नाम से जाना करते थे, हमें उसको कम नहीं आंकना चाहिए। इसके बाद कैन्यूट बोलता है कि मुझे ऐसा नहीं लगता, मेरे लिए मेरे लोग बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मैं उन्हें खोना नहीं चाहता, अगर वो मेरी शरण में आ जाएगा तो बहुत अच्छा होगा। और इसके बाद फ्लोकी बोलता है तो इसीलिए तुम वहाँ पे जा रहे हो, उसने तुम्हारे खिलाफ बगावत की थी। और इसके बाद कैन्यूट बोलता है कि अगर वो मेरी बातें नहीं मानेगा तो मैं उसके ऊपर कोई दया नहीं दिखाऊंगा। इसके बाद हम किंग स्वेन की कटी हुई मुंडी को देखते हैं जो हंस रही होती है। इसके बाद कैन्यूट बोलता है पीछे से हवा लग रही है लेकिन आगे की लहरें बहुत बड़ी है और जहां पे हम जा रहे हैं वो काफी दूरी पे है। इसके बाद हम देखते हैं एक बोट पहुंच जाते हैं कैटल के फार्म में, लेकिन ये कैन्यूट का नहीं होता, ये थॉरगिल का होता है। थॉरगिल को देख के ये सब उसको welcome बोलते हैं और थॉरगिल बोलता है मेरे पास तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है, और एक ड्रम को रोल करके इनकी तरफ फेंक देता है। ये ड्रम जाके इनसे टकरा जाता है और ये तीनों लुढ़क जाते हैं। इसके बाद ड्रम जाके एक पत्थर से टकराता है और टूट जाता है और पता लगता है कि उसके अंदर कैटल होते हैं जो रोल हो रहे होते हैं। और इसके बाद थॉरगिल बोलता है कि इस बूढ़ों को लेके एक दारू पिलाओ और सुला दो, इस बूढ़ों से अब कोई उम्मीद नहीं है। चलो रिटेनर्स, मच्छी पकड़ने का वक्त नहीं है, जंग के लिए तैयार हो जाओ, हमारा दुश्मन फार्म को लेने के लिए यहाँ पे आता ही होगा, जितने भी लोग हो सके उन सबको इकट्ठा करो और सारे हथियार इकट्ठा करो। इसके बाद लोग बोलते हैं कौन दुश्मन, कब आने वाले हैं। और इसके बाद एक और बंदा होता है जो लीफ के साथ होता है, वो बोलता है कि हे पहले मेरी बात तो सुनो, तुमने जो डील कही थी उसका क्या हुआ? तुमने कहा था कि तुम हमारा सारा माल खरीद लोगे। मिस्टर थॉरगिल मेरी बात सुनो, हम इस जंग में नहीं पड़ना चाहते। और तब थॉरगिल बोलता है कि जाके डैड से बात करो, मैं थोड़ा बिजी हूँ। चलो ओलमार जल्दी करो, ये तुम्हारा पहला जंग है, मेरे साथ रहो और लड़ना सीखो। लेकिन जिन लोगों के खिलाफ हम जा रहे हैं ये हमारा आखिरी जंग भी हो सकता है। तुम खुश हो ना ओलमार, तुम जैसा चाहते थे वैसा ही हो रहा है, तुम्हें लड़ने का मौका मिल रहा है। लेकिन ओलमार की शक्ल में 12 नहीं 56 बज चुके होते हैं। इसके बाद वो बंदा आता है कैटल के पास और बोलता है कि उठो कैटल, तुमने कहा था कि तुम हमारा सामान 3 गुना दाम में खरीद लोगे, इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ पे छोड़ा। इसके बाद ये बंदा यानी कि कैटल उठता है और बोलता है अनहिट, और अनहिट का नाम पुकारते हुए आगे चला जाता है। ये बंदा चिल्ला रहा होता है कि कैटल इंतजार करो, मेरी बात सुनो, लेकिन वो सुनता ही नहीं है। इसके बाद बग्गाई बोलता है कि मुझे लगता है कि आप सही हो, इस बार शायद तुम्हें थॉरफिन मिल जाएगा।
मुझे अच्छी फीलिंग आ रही है। और इसके बाद लीफ बोलता है कि मैं भी यही भरोसा करना चाहता हूँ। इसके बाद एक बंदा स्नेक की टीम के पास जाता है और बोलता है जंग होने वाली है, तुम्हें इस वॉल को कुछ दिनों में रिपेयर करना होगा। और उसके बाद वो बंदा बोलता है कि कुछ दिनों में इस वॉर को रिपेयर नहीं किया जा सकता, हम किससे फाइट करने वाले हैं। और ये बंदा बोलता है कि उन्होंने नहीं बताया, उन्होंने कहा है कि जब सारे सोल्जर एक साथ आ जाएंगे तब वो बताएंगे। इसके बाद फॉक्स बोलता है किसी से भी फाइट क्यों ना करे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हम जीत नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस सोल्जर नहीं है और हमने अपने 5 बेहतरीन फाइटर को खो दिया है। इसके बाद हम देखते हैं एनार और थॉरफिन को जब बंधे हुए होते हैं। एनार बोलता है लगता है मास्टर वापस आ चुके हैं। जब मास्टर को पता लगेगा कि अनेट भागने की कोशिश कर रही थी तो क्या वो उसे सजा देंगे। और इसके बाद थॉरफिन बोलता है बहुत सारे लोग मारे जा चुके हैं। इसके बाद एनार बोलता है लेकिन वो अनहेड को पसंद करते हैं, शायद वो उसके ऊपर उतनी बड़ी सजा ना दें। और इसके बाद थॉरफिन बोलता है कि शायद अनहेड के पेट में उनका बच्चा पल रहा है। और इसके बाद एनार बोलता है कि मुझे चिंता हो रही है, उम्मीद है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। तुमने अनहेड और गार्डर के लिए स्नेक और उनके साथियों से फाइट किया, तुमने तो अपना वादा तक तोड़ दिया, लेकिन कभी कभार तुम्हें लड़ना पड़ता है, तुम्हारा शुक्रिया थॉरफिन। इसके बाद थॉरफिन बोलता है मुझे स्नेक पसंद है, वो दयालु है और वो अपने नियमों से चलता है, मैं उससे फाइट नहीं करना चाहता था। और आखिरी में गार्डर मारा गया। मैं एक बेवकूफ़ हूँ, पता नहीं मैं इस बात को कैसे समझाऊं, लेकिन क्या कोई और रास्ता नहीं था? इतने लोगों का मरना जरूरी था क्या? क्या हम इसको टाल नहीं सकते थे? इसके बाद एनार बोलता है कोई और रास्ता नहीं था, जो गेस्ट मारे गए उनको भी स्नेक वापस नहीं ला सकता। और इसके बाद थॉरफिन बोलता है लेकिन वायलेंस आखिरी तरीका होना चाहिए, मैं सोच रहा हूँ क्या कोई और बेहतर तरीका यहाँ पे नहीं था, हमें पहले क्या करना चाहिए था? मैं पहले तरीके को सीखना चाहता हूँ, किसी को भी चोट नहीं पहुँचनी चाहिए। और इसके बाद एनार बोलता है तुम सही हो। इसके बाद हम कैटल को देखते हैं जो अनहेड को ढूंढ रहे होते हैं, घर घर में वो भटक रहे होते हैं और अनहेड को ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं। इसके बाद ये अपने खुद के घर में जाते हैं, वहाँ पे मिस्ट्रेस होती है और वो बोलती कि क्या सरप्राइज है, आप इतनी जल्दी आ गए, मैंने सुना कि किंग हराल्ड की मौत हो चुकी है। लेकिन कैटल उसकी बातों को बिल्कुल भी नहीं सुनता और वो अनहेड को लगातार ढूंढने लगता है। और इसके बाद मिस्ट्रेस बोलती है उस बेशरम स्लेव को हमने घोड़ों के तबेले में बांध के रखा है, तुम्हारे जाने के बाद उसने बहुत सारी परेशानी खड़ी की, वो यहाँ से भागने की कोशिश कर रही थी। और इसके बाद कैटल बोलता है कि अनहेड भागने की कोशिश कर रही थी। इसके बाद मिस्ट्रेस बोलती है उसका पति उसे लेने के लिए यहाँ पे आया था, बहुत सारे गेस्ट मारे गए और तुम्हारे दो स्लेव ने उनकी मदद भी की है, तुम्हें इस मैटर के ऊपर ध्यान देना होगा। इसके बाद कैटल बोलता है भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन क्यों क्यों मेरे हाथों से सब कुछ फिसलता जा रहा है। और हम देखते हैं कैटल बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं स्नेक को जो बोलता है कि मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है, मैं तुम दोनों को थॉरफिन से मिलने नहीं दे सकता। इसके बाद लीव बोलते हैं यही सच्चाई है, कैटल ने वादा किया था कि वो थॉरफिन को आज़ाद कर देंगे, कम से कम मुझे उसका चेहरा देखने दो ताकि मैं पता लगा सकूं कि ये वही है जिसे मैं ढूंढ रहा हूं। इसके बाद स्नेक बोलता है मुझे माफ़ करना, लेकिन जब तक मैं मास्टर से कंफर्म नहीं करता तब तक मैं तुम्हें उसे देखने नहीं दे सकता, उसे बंदी बनाया गया है। इसके बाद लीव बोलता है ठीक है मैं समझ गया, मेरे साथ आओ, कैटल से बात करते हैं। पैटर मुझे माफ़ करना, तुम बिजी हो और मैं तुम्हें परेशान कर रहा हूँ। और पैटर बोलता है कि नहीं कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, आप बाहर के हैं, आप हमारी मदद कर सकते हैं, क्या आपके पास कुछ पैसे हैं जिससे आप स्लीव खरीद सकें? और इसके बाद लीव बोलता है लेकिन मास्टर ने कहा था कि वो थॉरफिन को आज़ाद कर देंगे फ्री में। और इसके बाद पैटर बोलता है कि हाँ वो अपना वादा रखते हैं, मैं थॉरफिन या फिर एनार की बातें नहीं कर रहा, मैं अनहेड की बातें कर रहा हूँ, वो मुसीबत में है, मुझे माफ़ करना लीव, मैं जानता हूँ कि मैं आपसे बहुत कुछ मांग रहा हूँ, लेकिन क्या आप थॉरफिन के साथ दो और स्लेव को भी खरीद सकते हैं? इसके बाद हम अनहेड को देखते हैं जो तबेले में होती है और उसके साथ एक गेस्ट होता है जो बोलता है कि मैं बोर हो चुका हूँ, मेरे सामने एक औरत है और मैं कुछ कर भी नहीं सकता। तुम भोली भाली बनने की कोशिश करती हो लेकिन तुम्हें पता है कि तुम क्या कर रही थी। मास्टर तुम्हें कुछ थप्पड़ मारेंगे और तुम्हें माफ कर देंगे और वो सब कुछ भूल भी जाएंगे। तुम्हारी किस्मत अच्छी है कि हम गेस्ट तुम्हें सजा नहीं दे रहे हैं, अगर हम तुम्हें सजा देते तो अब तक हमने तुम्हें नंगा करके रेप कर दिया होता। तुम्हारी वजह से हमारे भाइयों की जान गई है, अगर तुम्हारे साथ हम ऐसा नहीं करेंगे तो उनकी आत्मा को शांति नहीं मिलेगी। तुम मेरी बातों से सहमत हो ना? और ये अनहेड को गलत तरीके से छूने लगता है। तभी यहाँ पे कैटल आ जाते हैं और बोलते हैं कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। और इसके बाद ये बंदा काफी ज्यादा घबरा जाता है और बोलता है सर आप वापस आ गए। हम देखते हैं कैटल के हाथों में डंडा होता है और कैटल बोलते हैं यहाँ से भाग जाओ, अनहेड से मुझे कुछ काम है। ये बंदा यस सर बोलता है और यहाँ से भाग जाता है। कैटल बोलते हैं तुम मुझसे भागने की कोशिश कर रही थी अनहेड, क्यों? अनहेड कुछ नहीं बोलती, लेकिन तभी कैटल इसके ऊपर डंडे से बहुत ज़्यादा जोरों से पीट देते हैं, इतनी ज़्यादा जोरों से कि अनहेड कुछ बोल तक नहीं पाती। हम देखते हैं कैटल बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होते हैं और बोलते हैं कि क्यों क्यों तुम्हें यह बात क्यों समझ में नहीं आ रही है, तुम ऐसा क्यों कर रही हो, तुमने मुझे धोखा क्यों दिया अनहेड? अनहेड बहुत ज़्यादा दर्द में होती है, उसके मुंह से आवाज़ तक नहीं निकल रही होती। और इसके बाद कैटल बोलते हैं कि मैं किसी को भी अपना गर्भ मुझसे छीनने नहीं दूंगा, तुम्हें भी नहीं अनहेड। और इसके पेट के ऊपर एक जोरदार अटैक कर देते हैं जिसकी वजह से अनहेड बहुत ज़्यादा चिल्लाने लगती है। यहाँ तक कि घोड़े भी चिल्ला रहे होते हैं, वो भी अनहेड का दर्द समझ पा रहे होते हैं। अनहेड बोलती है कि नहीं, मेरे पेट पे मत मारो, उसके अंदर बच्चा है, मेरे पेट में बच्चा है, प्लीज और मत मारो। इसके बाद कैटल बोलते हैं ये किसका बच्चा है? अनहेड बोलती है ये आप ही का बच्चा है, मैं कसम खा के कहती हूँ मास्टर ये आप ही का बच्चा है, मेरा भरोसा करो। इसके बाद हम कैटल को देखते हैं जो रो रहे होते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारे ऊपर भरोसा करूं, तुम्हारे ऊपर ही तो भरोसा किया था, सिर्फ तुम्हारे ऊपर ही तो मैंने भरोसा किया था। और इसके बाद अनहेड को ये बुरी तरह से पीटने लगते हैं और बोलते हैं अब भरोसे का क्या मतलब रह गया है, तुम्हारी कौन सी बातों पर मैं भरोसा करूंगा, अगर मैं शुरुआत से ही तुम्हारे ऊपर शक करता तो शायद मैं तुम्हें नहीं खोता, जब भी मैं किसी के ऊपर भरोसा करता हूं तो मैं उसे खो देता हूं। कैटल अनहेड को इतनी बुरी तरह से पीटता है कि अनहेड अब हिल तक नहीं पा रही होती, लगभग वो मरने की हालत में आ चुकी होती है।
कैटिल बोलता है तुम्हें इसकी सजा मिलेगी चोर कहीं के, मैं अपने हाथों से तुम्हें सजा दूंगा। लेकिन तभी स्नेक यहाँ पे आ जाता है और डंडा पकड़ लेता है। पैटर तेजी से भागने लगता है अनहेड की तरफ। बग्गाई और लीफ बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं कैटिल के इस रूप को देख के। इसके बाद स्नेक बोलता है अनहेड ने अपराध किया है और उसे सजा मिलनी चाहिए, लेकिन अगर आप और उसे पीटेंगे तो वो मारी जाएगी। वो आपकी स्लेव है, आप चाहें तो उसे मार भी सकते हैं, लेकिन क्या आप उसे मारना चाहते हैं? अगर आप उसे मारना चाहते हैं तो मैं डंडा छोड़ दूंगा। इसके बाद कैटल एक गहरी सांस लेता है और खुद डंडा छोड़ देता है और बोलता है पैटर इसके घाव पे मरहम लगाओ, और ये यहाँ से जाने लगते हैं। लेकिन तभी लीफ बोलता है कैटल अगर तुम्हें ये स्लेव नहीं चाहिए तो मैं इसे खरीदना चाहूंगा। मैंने सुना है कि ये दो स्लेव थॉरफिन के दोस्त हैं, मैं इसके लिए तुम्हें पैसा दूंगा और इन्हें तुमसे खरीद लूंगा। इसके बाद कैटिल बोलता है तुम्हें किसने कहा कि मुझे उसकी जरूरत नहीं है, तुम चाहो तो एनार और थॉरफिन को ले जा सकते हो और जो चाहो उसके साथ कर सकते हो, लेकिन मैं अनहित को नहीं बेच रहा हूँ, वो औरत मेरी है, वो औरत सिर्फ मेरी है। इसके बाद थॉरफिन और एनार अनहित से मिलने के लिए आते हैं। दोनों बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं। एनार तो बहुत ही ज़्यादा चौंक चुका होता है, जिस लड़की से वो प्यार करता है उसकी ऐसी हालत देख के उसका दिल पिघल जाता है, वो सहम सा जाता है। और तभी पैटर बोलता है कि ये जिंदा है लेकिन अभी तक बेहोश है, पता नहीं ये जिंदा रहेगी या फिर नहीं। इसके बाद एनार जाके उसको छूने वाला होता है, लेकिन तभी पैटर बोलता है कि उसे छूना मत, उसे बिल्कुल भी मत हिलाना। एनार ऐसा ही करता है, वो अनेट के पास जाके बैठ जाता है। इसके बाद हम कैटल को देखते हैं जो अभी भी गुस्से में होते हैं और बोलते हैं कि मैं उन सबको जाने नहीं दूंगा, वो सब चोर हैं, मैंने उनकी इतनी अच्छी परवरिश की, उनका इतना अच्छा देखभाल किया, लेकिन उसके बावजूद वो मुझसे सब कुछ छीनना चाहते हैं। लेकिन तभी थॉरगिल बोलता है डैड आप कहाँ पे थे, हमें बहुत सारा काम है। लेकिन कैटल इसकी कोई भी बातों को नहीं सुनते और सीधा एक घर के अंदर जाते हैं। वहां पे एक बक्सा खोलते हैं और बोलते हैं कि मैं उन चोरों को जाने नहीं दूंगा, मैं उन्हें छोड़ूंगा नहीं। और एक तलवार निकालते हैं और बोलते हैं चाहे वो राजा ही क्यों ना हो। और दोस्तों इसी के साथ ये एपिसोड हो जाता है खत्म। तो दोस्तों इस एपिसोड के अंदर आपको कुछ भी अच्छा लगा हो या फिर मजा आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, comment करके बताओ कि तुम्हें कैटल के ऊपर फिलहाल के लिए कितना ज्यादा गुस्सा आ रहा है। और दोस्तों मेरे हिसाब से कैटल ने जो किया वो बहुत ही ज्यादा गलत है। माना कि अनेड एक स्लेव है, लेकिन उसके पेट में फिलहाल के लिए बच्चा था, लेकिन उसने उसकी भी परवाह नहीं की और उसको इतनी बुरी तरह से पीटा। इससे हमें ये सीखने को मिलता है कि हमारा गुस्सा हमें इंसान से जानवर बना देता है। और अगर तुम भी मेरी इस बातों से सहमत हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ या फिर किसी एनिमे लवर के साथ शेयर कर देना। और अगर चैनल पर नए हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करो और उसके बाद जो घंटा या फिर घंटी दिखेगा उसको बजा देना।